जय हिंद दोस्तों, जितने भी दसवीं पास कैंडिडेट हैं सभी को एक वैकेंसी का हमेशा इंतजार रहता है दोस्तों, वो है पोस्ट ऑफिस के तरफ से जो GDS यानी कि ग्रामीण डाक सेवक की वैकेंसी का। देखिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों को एक बड़ी खुशखबरी बताने वाला हूं इस भर्ती का ऑनलाइन अप्लाई डेट से लेकर के, क्योंकि देखिए ये जो वैकेंसी है ना, एक्चुअली में शेड्यूल फर्स्ट बोल करके इसको आना था 2024 के जनवरी फरवरी में, लेकिन ये नहीं आ पाया। क्यों? क्योंकि जो 31 दिसंबर तक जो, अ, शेड्यूल 2 की लास्ट डेट थी वैकेंसी का, उसका फॉर्म अप्लाई हो गया था, ज्वाइनिंग हो गया था, लेकिन उसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कुछ प्रॉब्लम हो गया था, इसके वजह से लेट हुआ। फिर आचार संहिता आ गया, जिसके वजह से आप लोगों को देखने को नहीं मिला ये वैकेंसी। लेकिन अभी आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ा खुशखबरी है दोस्तों, इसका नई भर्ती से लेकर के। तो आज मैं इस वैकेंसी का ए टू जेड जानकारी, साथ ही साथ कितना पोस्ट आने वाली है, साथ ही साथ अप्लाई डेट, सारा कुछ आसान भाषा में बताने वाला हूं। क्योंकि देखिए बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होते हैं ना जिनको GDS के काम के बारे में पता नहीं रहता है, GDS में सैलरी कितना मिलता है ये पता नहीं रहता है, GDS का फायदा कुछ होता है कि सारी उम्र हम GDS बनकर रहकर जाएंगे, ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट सोचते हैं। तो उन सभी का सोच आज मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल से बताने वाला हूं, ठीक है। बस आप लोगों से एक मांग है, वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों, ये जो GDS की वैकेंसी है ना, वो पोस्ट ऑफिस की तरफ से GDS नई भर्ती 2024 है, ठीक है। इसमें बहुत महत्वपूर्ण अदा करता है एक चीज, वो है आप लोगों का एज दोस्तों। क्योंकि देखिए एक चीज मैं बता दूं, एज जिनका अगर आप 10वीं पास है, अच्छा खासा परसेंट भी है, लेकिन अगर आप 18 साल के नहीं हुए तो भैया फॉर्म भरने का कोई मतलब नहीं है। क्यों? क्योंकि देखिए बहुत सारे ऐसे मेल और फीमेल कैंडिडेट हैं जिनसे मेरा बात भी हुई, उनका मेरिट में नाम भी आ गया, लेकिन उन सभी का क्या हो गया, मेरिट में नाम आने के बावजूद रिजेक्ट हो गया। क्यों? क्योंकि उनका एज है ना, उम्र, वो 18 साल नहीं हुआ था दोस्तों। तो इस भर्ती में ना आपका 18 साल कंप्लीट होना चाहिए, 18 से 40 साल। और ये जो है ना आपका 1 जुलाई 2024 के आधार पे होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। अब देखिए एक चीज और बता दूं, इसमें एससी हो गया, एसटी हो गया, 5 साल की छूट मिलता है दोस्तों। साथ ही साथ ओबीसी कैंडिडेट है तो 3 साल की छूट मिलता है। और ये जो वैकेंसी है ना, हर एक राज्य के लिए अलग-अलग आती है, आप सभी को तो पता ही है। अब देखिए योग्यता, इसका योग्यता बात करते हैं तो इसमें आप सभी को 10वीं पास नजर आता है, लेकिन 10वीं के अलावा और भी 3 क्वालिफिकेशन मांगता है दोस्तों, ठीक है। 10वीं पास हो अच्छी बात है, 10वीं के अलावा और 3 क्वालिफिकेशन आपके पास होना चाहिए। क्या क्या, देखिए सबसे पहला में आपको लोकल लैंग्वेज आना चाहिए। लोकल लैंग्वेज कहाँ का? जिस स्टेट में आप फॉर्म फिल कर रहे हैं वहां का। जैसे बहुत सारे स्टेट में हिंदी लैंग्वेज चलता है तो वहां पे प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप यही अगर असम में भरते हैं, वेस्ट बंगाल में भरते हैं, वेस्ट बंगाल में तो ऐसे बहुत सारा सीट हिंदी के लिए रहता है, लेकिन वेस्ट बंगाल में भरते हैं या फिर और कई जगह पे भरते हैं तो वहां का लोकल लैंग्वेज आपके दसवीं के सर्टिफिकेट पे होना चाहिए, यानी कि एक पढ़ाई किया होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि पहले क्या होता था, भर देते थे 2018 के आसपास में फॉर्म फिल कर देते थे, टेंथ के सर्टिफिकेट ऐसा मांगता नहीं था, टेंथ के सर्टिफिकेट अपलोड करवाता था, लेकिन उस टेंथ के सर्टिफिकेट में ये नहीं लिखा रहता था कि आप अगर आप दूसरे स्टेट से अप्लाई कर रहे हो लेकिन आपके में वो जो सर्टि आप लोकल लैंग्वेज भी नहीं है, तब भी आप मस्त अप्लाई कर सकते थे। लेकिन अभी के टाइम पे ऐसा नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो भैया लोकल लैंग्वेज। दूसरा चीज आपका हो गया कंप्यूटर नॉलेज, ठीक है, कंप्यूटर नॉलेज। अब देखिए कंप्यूटर नॉलेज क्यों? क्योंकि भैया देखिए अभी के टाइम पे सब कुछ डिजिटल हो गया है, हर एक गवर्नमेंट ऑफिस डिजिटल हो गया है। आप बीपीएम भी बन के जाओगे या तो आपके ऑफिस में एक कंप्यूटर रहेगा, नहीं तो आपको एक टैबलेट तो जरूर रहेगा आपके पास गवर्नमेंट के दिया हुआ। इसमें बहुत सारा रिलेटेड, जैसे कि आपका कोई किसी का सेविंग बैंक अकाउंट है, कोई आरडी किया हुआ है, कोई एफडी किया हुआ है, बैंक से लेकर के ऑफिस से लेकर के बहुत सारी काम होती है दोस्तों। ये सारा काम कौन मैनेज करता है? बीपीएम मैनेज करता है, ठीक है। तो बीपीएम तो आजकल डिजिटल हो गया, जिसकी वजह से दोस्तों कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए। देखिए अब पहले क्या हो रहा था, 2018 में जब वैकेंसी आई थी तब कंप्यूटर नॉलेज का सर्टिफिकेट अपलोड करवा रहा था, लेकिन अभी ऐसा नहीं हो रहा है। अभी आपके सभी के पास तो स्मार्ट मोबाइल फोन है, तो एक अंडरटेकिंग फॉर्म फिल करा रहे हैं, उसी से काम चल जा रहा है, इसका घबराने की जरूरत नहीं है। तीसरा चीज, तीसरा क्या है, आपको जो साइकिल है ना, साइकिल वो चलाने आना चाहिए, साइकिल चलाने आना चाहिए। क्यों? क्योंकि भैया जो चिट्ठी है ना उसको तो गवर्नमेंट आपको तो थोड़ी ना देगा बाइक वाइक, तो वो चिट्ठी को लेकर के आपको गांव-गांव पहुंचाना चाहिए, पहुंचाना है, इसके लिए साइकिल चलाने आना चाहिए। वैसे तो गवर्नमेंट के पास साइकिल में छोड़ने जाता है, लेकिन आपकी सुविधा है, आप तो बाइक में भी छोड़ने जा सकते हो चिट्ठी पहुंचाने, लेकिन वहां पे पूछता है आपको साइकिल चलाने आता है, तो आजकल तो सभी बच्चे दोस्तों बचपन से साइकिल चलाना सीखा होता है, तो सबको आता है, घबराने की जरूरत नहीं है। इसके बाद इस वैकेंसी में जो फी है भैया, फी आखिर कितना लगेगा, तो आप लोगों को बता दूं, फी इसमें यूआर कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है, ठीक है। इसमें सौ रुपए लेता है दोस्तों, ठीक है। एससी हो गया, एसटी हो गया, पीएच हो गया, इनसे जीरो जीरो रुपया फी लेता है। अब एक चीज और मैं बता दूं फी लेने के बाद, क्योंकि देखिए इस ये GDS की एग्जाम है, GDS की भर्ती है, तो इसमें किसी भी प्रकार का एग्जाम नहीं होता है। जब किसी भी प्रकार का इस भर्ती में एग्जाम नहीं होता तो इससे लेकर के मैंने ट्विटर में ट्वीट किया था कि सर सभी को मौका मिलना चाहिए, क्या इसमें एग्जाम हो सकती? तो पोस्ट ऑफिस की तरफ से मुझे रिप्लाई आया, उसने मुझे ट्विटर में रिप्लाई किया कि भाई ये भारत सरकार के तरफ से अनुमति के आधार पे भर्ती हो रही है, इसके वजह से इसमें हमेशा मेरिट लिस्ट के थ्रू ही ज्वाइनिंग होगा, कोई रिटन एग्जाम नहीं होने वाला है। ऐसा कौन किया था रिप्लाई? गवर्नमेंट ने। साथ ही साथ एक और आप अप्लाई किया, मैं एक और ट्वीट किया था, वो है इसका क्वालिफिकेशन से लेकर के। तो अभी जो दसवीं पास है ना, बहुत टाइम पे ये सुनने में आ रहा था कि बारहवीं पास होने वाली है, तो बता दूं दसवीं पास ही रहने वाली है, क्योंकि मैंने ट्विटर में ट्वीट करके पूछ दिया था, तो उन्होंने बोला था दसवीं पास ही रहेगी, साथ ही साथ इसमें किसी भी प्रकार का एग्जाम नहीं होने वाला है। अब देखिए, अब आप लोगों के पास नो एग्जाम है, अब आपका मन में एक चीज आ जाता है, वो है सैलरी का, ठीक है। सैलरी, आखिर इसमें सैलरी कितना मिलेगा? तो भैया दो तरह की पोस्ट है, एक तो बीपीएम हो जाता है, एक तो एबीपीएम हो जाता है। तो बीपीएम का सैलरी कितना रहेगा, एबीपीएम, तो आप लोगों को बता दूं बीपीएम की जो सैलरी है ना, वो बेसिक सैलरी आपको बारह हजार इन हैंड है, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट में क्या है, अभी फिफ्टी परसेंट डीए चल रहा है, तो फिफ्टी परसेंट डीए तो बारह का आधा कितना हो गया भैया, छह हजार, सीधा बारह छह अट्ठारह हजार हो गया, ठीक है। उसके बाद आपको कुछ अलाउंस वगैरह हो गया, जैसे कि क्या चीज मिलेगा आपको, रूम रेंट वगैरह पांच सौ छह सौ जो भी मिलता है वो मिला के आप लोगों को लगभग उन्नीस बीस हजार के आसपास बीपीएम पोस्ट में सैलरी देखने को मिल जाएगा। अगर वही आप एबीपीएम पोस्ट पे है तो सीधा आपका दस हजार बेसिक पे है और पांच हजार आपको फिफ्टी परसेंट डीए के हिसाब से पंद्रह हजार हो गया, रूम रेंट ये सब छोटा मोटा मिला करके सोलह सत्रह हजार आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। कहां पे? एबीपीएम पोस्ट पे, ठीक है। ये तो हो गया आपका सैलरी लेकर के दोस्तों। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, कार्य क्या है, ठीक है। कार्य, आखिर आप बीपीएम पोस्ट पे चयन होते तो आपका क्या काम होता है? तो आपको बता दूं बीपीएम पोस्ट में आप चयन होते हैं ना दोस्तों, ये जो बीपीएम यानी कि ब्रांच पोस्ट मास्टर, तो इसमें एक चीज बता दूं, बीपीएम पोस्ट में चयन होता है तो ऑफिस वर्क रहता है, और साथ ही साथ ऑफिस के अंतर्गत आपको जितने भी मैनेज है, मतलब बाहर से कोई सामान आ रहा है, यहां से कोई सामान जा रहा है, ये सब आपको मैनेज करना है, ठीक है। कोई अकाउंट खुलवाने आ रहा है उनका अकाउंट ओपन करना है, कोई आरडी कराने आ रहा है तो आरडी करना, एफडी करना, मतलब पूरा ऑफिस के अंतर्गत एक बैंकिंग से लेकर के आपका ड्यूटी रहेगा, ठीक है। दूसरा चीज एबीपीएम का काम क्या रहेगा, असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर। तो इसका काम है ना भाई, इसका आप लोगों को बता दूं, जो चिट्ठी वगैरह आ गया, किसी का एटीएम आ गया, किसी का और रिलेटेड, ये सबको बांटना वगैरह के अंतर्गत किसके रहेगा, एबीपीएम या फिर डाक सेवक के अंतर्गत रहेगा। ठीक है, ये तो हो गया कार्य। अब दोस्तों इसका फायदा क्या है, ठीक है, GDS, आखिर GDS आप बन जाते हैं तो बहुत सारे ऐसे भी GDS है जो अभी तक GDS ही है, तो क्या GDS ही रहेगा? तो आप लोगों को बता दूं ऐसा नहीं है, आप सभी के पास मौका है। फायदा, तो फायदा सुन लीजिए मेरा भाइयों, फायदा आप लोगों का इस बात का है, पहले आप इसमें डिपार्टमेंटल वैकेंसी बहुत सारी आती है, डिपार्टमेंटल Promotion के थ्रू। ठीक है, तो अगर आप बीपीएम रहेंगे ना, ये बीपीएम रहेंगे ना, तो पोस्ट ऑफिस का सबसे निचले कैटेगरी है दोस्तों, आपको रेगुलर पोस्ट की फायदा नहीं मिलेगा। अगर आप जैसे ही डिपार्टमेंटल प्रमोट हो जाते हैं, एमटीएस की पोस्ट है, पोस्टमैन का पोस्ट है, या फिर मेल गार्ड, जो भी ऊपर लेवल की है, तो आप इंस्पेक्टर के लेवल तक पहुंच सकते हैं। कैसे? डिपार्टमेंटल एग्जाम दिला करके। तो डिपार्टमेंटल हर साल या हर दो साल में वैकेंसी आती ही आती है, ठीक है, एमटीएस वगैरह, तो वो एग्जाम दिला करके आप ऊपर लेवल की पोस्ट पा सकते हैं और आसानी से चयन ले सकते हैं इस डिपार्टमेंटल एग्जाम में। तो घबराने की जरूरत नहीं है, आप लोग फॉर्म फिल कीजिए, एक साल डेढ़ साल इंतजार कीजिए, वैकेंसी आते रहती है, आप आसानी से फॉर्म फिल करके जा सकते हैं। तीसरा, आप एमपी के कैंडिडेट हैं, फॉर्म फिल किए हैं अरुणाचल प्रदेश में, वहां ज्वाइन हो गया आप लोगों का, तो एक और फायदा है भैया, आप अपने घर के पास में ट्रांसफर लेकर के भी आ सकते हो। ठीक है, ट्रांसफर लेकर के आप आ सकते हो, घबराने की जरूरत नहीं है इस GDS भर्ती में। हर साल जो ट्रांसफर की पोर्टल है वो खुलती ही खुलती है, तो आपका साल भर वहां पे सेवा कर दिए, आप ट्रांसफर लेके अपने घर के पास आ जाइए पोस्ट ऑफिस में। तो बड़ी खुशखबरी है आप सभी कैंडिडेट का। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो बिहार राज्य से इधर एमपी, छत्तीसगढ़ या फिर यूपी, अरुणाचल प्रदेश इधर फॉर्म फिल करते हैं, ड्यूटी ज्वाइन करते हैं, एक साल डेढ़ साल नौकरी करते हैं, ट्रांसफर लेके आ जाते हैं अपने घर के पास। ऐसा है, आप लोग कर सकते हैं। अब देखिए, ये जो GDS की वैकेंसी है ना, इसमें भैया कैसे होता है, तो GDS की जो वैकेंसी है ना कब आती है, तो आपको बता दूं GDS की भर्ती जो है ना दोस्तों, वो आप लोगों का साल में दो बार या एक बार आती है। ये भारत की सबसे बड़ी भर्तियों में से एक है, एक तो क्योंकि ये सत्तर अस्सी हजार कैंडिडेट को ज्वाइन करा देता है। ठीक है, दूसरी चीज GDS में एक और फायदा है, क्यों? क्योंकि ये GDS है ना दोस्तों, मतलब जैसे कि अभी GDS का लिस्ट आया है, पांच, जैसे चालीस हजार वैकेंसी है, अब इसका लास्ट डेट है जुलाई, एग्जांपल बता रहा हूं, ठीक है, और ये चालीस हजार में तीस हजार पोस्ट पे ज्वाइन हो गया, लेकिन दस हजार खाली है, तो ये जो दस हजार बच गया, ठीक है, ये और साथ ही साथ GDS जितने भी पोस्ट ऑफिस में रिक्वायरमेंट रिक्वायरमेंट के हिसाब से कितना वैकेंसी खाली है ये सब गणना करेगा, उसको मिला करके इसको मिला करके फिर एक नई भर्ती निकाल देती है। तो ये एक अच्छा चीज है दोस्तों आप सभी के लिए जो GDS की वैकेंसी है वो जरूर फॉर्म फिल कर दीजिएगा। और एक और, जितने भी कैंडिडेट इसको 12th पास होगा सोच रहे हैं तो उनको बता दूं ये भर्ती अभी 10th पास ही रहेगा और इसमें एग्जाम नहीं होने वाला है, तो जरूर फॉर्म फिल कर दीजिएगा। अब देखिए बहुत सारे कैंडिडेट के मन में ऐसा सवाल रहता है कि सर हमारा कितना पोस्ट कितना परसेंट है तो भरना चाहिए। तो आप लोगों को बता दूं, आपका अगर इधर भर रहे हैं ना भैया हिंदी वाले राज्य में, तो आपका अगर 85 प्लस है तो आप भरो, ठीक है। लेकिन अगर 70 75 प्लस है तो आप नॉर्थ ईस्ट साइड में फॉर्म फिल कर दीजिएगा, क्योंकि उधर चयन का चांस ज्यादा रहता है। अब देखिए वहां पे थोड़ा प्रॉब्लम होती है, लेकिन भर दीजिएगा, बाद में ट्रांसफर लेकर के आ जाइएगा, सरकारी सरकारी होता है भाई, ठीक है, भले सैलरी कितना भी रहे, ठीक है। ये तो हो गया आपका परसेंट का। अब देखिए टोटल पोस्ट कितना आने वाली है, पोस्ट के बारे में बात कर दूं तो पोस्ट बता दूं इस बार भी लगभग बत्तीस हजार प्लस ही आप लोगों को, यानी कि तीस हजार प्लस ही आप लोगों को इस भर्ती में देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको बता दूं एक चीज और, ये पोस्ट ऑफिस की भर्ती में अप्लाई डेट से लेकर के अप्लाई डेट आखिर कब रहेगा, तो अप्लाई आप लोगों को इसी जून महीना के लास्ट में या फिर जुलाई महीना में देखने को मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि भैया अभी जो आचार संहिता भी कम खत्म हो गया है, जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रॉब्लम आ रहा था उनका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है, तो जल्द ही आप लोगों को ये वैकेंसी देखने को मिल जाएगा। आप ऐसा भी कर सकते हो, ट्विटर में जाकर के पोस्ट India Post Office को टैग करके क्वेश्चन भी कर सकते हो। आचार संहिता खत्म हो गया, पोस्ट ऑफिस की जो कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट का मंत्री है वो भी ज्वाइन हो गया फिर से, तो आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है, ठीक है। इंतजार करिए और फॉर्म जरूर भरिएगा इसमें अगर आप दसवीं पास हैं, क्योंकि भैया सौ रुपया फी है, इतना तो आप पिज्जा खा के उड़ा देते हैं यार, या फिर एस सी एस टी या फिर पी एच कैंडिडेट है तो इसमें फी भी नहीं लगता है, ठीक है। किसी भी प्रकार का अगर आप लोगों का सवाल है कमेंट जरूर कर दीजिएगा। बहुत सारी भर्ती आ रही है अभी, हर एक स्टेट में अलग-अलग वैकेंसी आ रही है, जरूर ध्यान देते रहिए, नहीं तो बाद में पछताना पड़ सकता है दोस्तों। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जुड़ जाइए मेरे चैनल के साथ यार। डेली नई नई भर्तियों के अपडेट इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करता हूँ, ठीक है। हर एक वैकेंसी अभी जितने भी आने वाली है सभी का। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई गवर्नमेंट जॉब, नई सरकारी नौकरी का अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।